नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। pappu yadav purnia के सांसद लगातार जो है बाढ़ग्रस्त इलाकों का दौरा कर रहे हैं, कभी दरभंगा तो कभी सहरसा तो कभी सुपौल। इस बार बारी थी सहरसा के नवहट्टा प्रखंड की, जहां पर pappu yadav अपनी बुलेट पर सवार होकर के नोटों की गड्डी हाथों में लिए गाड़ी चलाते हुए बाढ़ग्रस्त इलाकों में जा रहे थे, जहां पर महिलाओं की भीड़ जुट गई उनको देखने के लिए और उनसे सहायता मांगने के लिए। तो pappu yadav रॉबिन हुड की छवि के लिए जाने जाते हैं और pappu yadav लगातार जो है बाढ़ग्रस्त इलाकों में हर साल जो है पैसे बांटते हैं, यानी लोगों की मदद करते हुए नजर आते हैं। इस बार भी यही दृश्य दिखाई दिया है और pappu yadav ने कहा है कि मैं अपने लोगों को छोड़ करके नहीं जाने वाला हूं। तो pappu yadav ने कहा कि जनता को मैं मुसीबत में नहीं छोड़ सकता हूं, इसलिए पहले जीवन बचाने के लिए राशन, दवा, पानी व अन्य जरूरत की चीज़ बाढ़ पीड़ितों के बीच वितरित कर रहा हूं। आगे और भी सूखा राशन आने वाले हैं, किसी को कोई कमी नहीं होने दूंगा। तो आपको बता दें कि सहरसा जिले के नवहट्टा प्रखंड में, यानी कि नवहट्टा प्रखंड जैसे ही कई प्रखंड हैं जो कि कोसी नदी का विकराल रूप धारण करने के बाद सभी जलमग्न हो गए हैं, जिसके बाद नेता लोग तो आ ही रहे हैं, लेकिन ये एक ऐसे नेता हैं pappu yadav जिन्होंने कह दिया है कि मैं कहीं और भी जाने का कार्यक्रम रद्द कर रहा हूं, केवल इन्हीं लोगों की सहायता में रहूंगा, यानी बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों में जो लोग मुसीबत में फंसे हैं और जिनको सहारे की ज़रूरत है उनका सहारा बनूंगा। उनका पटना आने का भी कार्यक्रम था pappu yadav का, लेकिन उन्होंने पटना आने का कार्यक्रम जो है रद्द कर दिया है और वहीं सहरसा में रह करके लोगों की मदद करेंगे। तो देखने वाली बात यही है कि ये पूर्णिया के सांसद हैं, लेकिन लगातार सहरसा हो, दरभंगा हो, बिहार के हर क्षेत्र में यही एकमात्र ऐसे सांसद है कि जो कि बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों में जा रहे हैं और लोगों की मदद कर रहे हैं। बाकी जितने भी सांसद हमने देखा वो सभी लोग, चाहे वो चिराग पासवान हो, तेजस्वी यादव हो या फिर शांभवी चौधरी हो या कोई भी हो, या फिर नीतीश कुमार की बात कर लें तो सभी हवाई सर्वे कर रहे हैं। कुछ लोग एक से दो दिन जा रहे हैं बाढ़ग्रस्त इलाकों में, लेकिन उसके बाद वो नज़र नहीं आ रहे हैं। लेकिन एकमात्र ऐसे नेता, एक सांसद जो कि निर्दलीय भी चुनाव लड़ चुके हैं और जीत चुके हैं और उनका जनाधार है, और दूसरे दूसरे जो ज़िले हैं वहाँ भी जा कर के बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों में बाढ़ग्रसित जो बाढ़ पीड़ित लोग हैं उनकी सहायता करते हुए नजर आ रहे हैं। तो pappu yadav इस बार सहरसा के नवहट्टा प्रखंड में थे और अपना पूरा खजाना खोल दिया। हाथों में नोटों की गड्डी थी, पाँच पाँच सौ रुपये की गड्डी रहती है नोटों की, और वो महिलाओं को बांटते हुए भी दिखाई दिए हैं।
ठो खोली और कितने दिन के बाद खोली और कितना दिन में आप बंद कर दीजिएगा?
और सीओ से कहा जाता है तो सीओ किसी चीज को रिस्पांस नहीं लेती है। बिजली अभी पांच दिनों से बहाल नहीं हुआ, अभी हमको बात करनी पड़ी बिजली बहाल करने की। ये हवाई सर्वे करने से और दुबई में दारू पीने से काम चलेगा और दिल्ली में सोने से और करोड़ों अरबों रुपया के चोर सबको जुटान करके पार्टी बनाने से ये माफिया सबको कभी पैर झुका है इन लोगों का? कभी बाप दादे ने पैर देखा है? एक एक घुटना भर पानी में गए हैं? कभी जनता का दर्द देखा है? ये तो जनता इतनी बेचारी है कि जिसका हाल ये कर दिया है। ये पैसा के बदौलत आप चैनल पर दिखते हैं, जनता को दिखाइए ना भाई। जमालपुर की क्या स्थिति है भाई, कुशेश्वर स्थान की क्या स्थिति है भाई, मुजफ्फरपुर की क्या स्थिति है, शिवहर सीतामढ़ी की क्या स्थिति है। ऐसे लोग, ये ये गरीब लोगों की जिंदगी आप कभी देखे हैं? सर, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री जी और हम विपक्ष के सभी नेताओं से जानना चाहेंगे, वो सौ हेलीकॉप्टर चुनाव में जो घूमते हैं वो कहाँ है? और उस वक्त जो आप पैसा देके वोट लेते हैं वो कहाँ है? और उस वक्त जो आप मार्केटिंग करते हैं सोशल मीडिया पर वो पैसा कहाँ है? आज कोई हेलीकॉप्टर नहीं मिला, आज पैसे नहीं मिले। साठ लाख का एक टेंट लगा करके सोना और वेरिटिन मशीन डिब्बा में एसी में सोना जनता दर्शन है।
तो आपको बता दें कि अभी हाल फिलहाल में ही pappu yadav के पिता का निधन हुआ था, जिनके श्राद्ध कर्म और प्रार्थना सभा में लोगों की भीड़ जुट गई थी। क्या नेता और क्या जो है सामाजिक कार्यकर्ता सभी लोग उनके यहाँ जुटान हुआ था। सभी लोगों ने उन्हें ढाढ़स बंधाया था। लगातार विपक्ष और पक्ष वाले जितने भी दल हैं सभी लोग उनके यहाँ जुटे थे। तो ये भी एक अद्भुत दृश्य देखने को मिला था। मतलब pappu yadav की ऐसी छवि है कि कोई भी नेता उन्हें नकार नहीं सका और सभी लोग उनके दरवाजे पर आए और उनके पिता के श्राद्ध कर्म में शामिल भी हुए। तो pappu yadav एक अलग ही छवि में आ गए हैं। तुरंत पिता का श्राद्ध कर्म किया है और एक्शन मोड में आ गए हैं। रॉबिन हुड बन गए हैं, गरीबों के मसीहा बन गए हैं और बाढ़ ग्रस्त क्षेत्रों का दौरा कर रहे हैं लगातार और अपने सभी कार्यक्रमों को रद्द करके वो केवल और केवल बाढ़ ग्रस्त क्षेत्रों में ही डेरा डाले हुए हैं और पैसे की मतलब बौछार कर रहे हैं, लोगों को खूब पैसे बांट रहे हैं और ये कह रहे हैं कि किसी को किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं होनी चाहिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। धन्यवाद।